असलाम अलेकुम, वेलकरम एक्टीम मैं चल्लाल इंप्रोवेलाइस्टैल कैसे हैं आप सब मेरी दौा है आप सब लोग अच्छे से होंगे जो लोग मुझे नूद देख रहे हैं मैंने वेलकम करती हैं मैं चल्लाल पर और आज की वीडियो रिलेटीड टू हैंड क्रीम्स है और यह वीडियो विंटर-समर दोनों के लिए है लेकिन क्योंके विंटर में मुझे सबसादर रिकूस्ट आ रहे थी कि मैं हाठ जीप से निले पीले हुरह हैं Krack हो रहे हैं ड्राय हो रहे हैं अजीप से मैं अकड़ास्ट हो रही है हाथों में समझ नहीं हा रही कि क्या किय तो सब सबसे अधा प्राब्लम जो होता है winter में कि skin तो dry होती है लेकिन हाथ पो extreme level के dry हो जाते है यूँकि जब वजू भी बार-बार किया जाता है जो हम लोग करते हैं उससे भी हाथ पो dry हो जाते हैं उसके बाद हम लोग की major mistakes क्या होती है winter में और summer में बताती हूँ लेकि winter के मैं आज बात करूँगे सरदिया चल रही है तो है ये चीज़े दोनों के लिए लेकिन मैं winter के ज़रा बात करूँगी आज क्यूंकि मैं अपने चैनल पर बात करती हूँ डिटेयल जो लोग नुई देख रहे हैं ना बता दू कि मुझे फाइव यर का skin का experience है इस screen पर को मेरी की नज़र आ रही है मैंने हजारों लोग की skins को ठीक किया है दस मीरों में pigmentation और मलादमा हो मैं सिर्फ अल्ला के लिए जो है वो लोगों की help करती हूँ ताके जो लोग ने मुझे knowledge दिया मैं YouTube पर आई इसलिए हूँ कि कुछ ऐसी असलियत ही है जो मैंने YouTube के थूपत आई है एक तो मैं हर skin type के रहाज से बात करती हूँ मैंने अपने Instagram और WhatsApp नमबर तक दिया हुआ यूँकर मुझे कोई डर नहीं है कुछ ऐसी हकीकते हैं जो मैंने देखी भी कुछ फिल्ड में आके और दो साल पहले भी जो यूट्यूब चैनल तो से पहले 6 साल पहले भी देखी तो वो मैं explain करती हूँ और मैं हर skin type के लिहाज से बात करती हूँ और भी एक skin type पर बात नहीं करती हूँ बढ़ते हैं Winters Summers पहले विंटर की बाद से करूँ यह विंटर में हाथ तो पे सबसे पहले जो प्रॉब्लम आती एक तो वो ड्राइनस होती है उसके बाद वो हाथ जो है वो अजीब से कलर हो जाता है वो लोग कैते हैं ब्लैकिश की तरफ कलर चाह वो ब्लैक की तरफ खेघे की वो तक तो कर लाकर लिएंग फ ehouth की की तरफ क्या होता है है के सर्दियों में आप को दो चीदो को देखना होता है एक तो dryness then आपने complexion दो चीदो को देखना में स्टेक का करे हो तेज मैं हमेशा बोलती हूँ हमारे मोलक में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जी हमें वाइटिनिंग चाहिए चाहिए वो फर्मूला क्रीम से आए चाहिए वो केमिकल से आए चाहिए वो लेजर ट्रीटमेंट से आए मैंने अपने चनल पर वेरनस दिये कि कभी भी फर्मूला क्रीम चाहिए हातों की हो चाहिए पैरों की हो चाहि पूरती हो नहीं यूज़ करनी चाहिए आज कल यूट्यूबर्स आपको थम्नेल पे उल्टी सीधी बाते लिखे ट्रेक करके सब्सक्राइबर रोव्यू लेके आप लोग की स्कीन से खेलते हैं यह भूल के कि हम अल्ला के आगे जवाब दें अगे अगर हम यहां बैठे हैं को ड्राय कर देती है हातों पाउं की थोकि मेरे इंस्टाग्राम और वाट्सेप के थूँ तो मेरी रोज बात होती है तो यह बहुत बड़ी घलती है सरदियों में सबसे बड़ी मिस्टेक क्या है कि आप वाइटनिंग क्रीम अपने हातों पाउं पे लगा रहे होते हैं बन अरिजनल फेक भी बताती हूं पहले बहुत हैं जो सबसे मेन बात होती है यूट्यूबर जो और वाट्सेप नहीं बताते है शाइद वह इस फील्ड में नहीं है तो आज आपको मेरे सामने यह 4 क्रीम नजर आ रही है कोरियन और यह 5 थी एक मेरी मिल नहीं रहे है यह इस त देखे मुझे इस टेम हर age का बंदा देख रहा होगा हर skin type की problem वाले देक रहा होगा पहली बात सर्दियों में अपने हातों पैरों को chloride करें Whitening बाद में आएगी पहले चाहा vice hand, food , next को मॉस्टराइज कीजिए बाद में कोई वाइटनिंग या स्किन लाइटनिंग क्रीम लगाईए तो मैं आज बात कर रही हूँ इन क्रीम के हवाले से इसका सोरी कैप गुम गया क्योंकि यह बहुत यूज की जाती है हमारे घरें बड़ी मुश्किल से मैंने जो है वो इसको पा पैकेजिंग और यह पीछे आप देख सकते हैं सारी कोरियन लिखी हुई है बायो एक्वा की है सबसे बड़ी मिस्टेक जो बायो एक्वा को आज को समझा जाता है बायो एक कोरियन ब्रैंड है आज से तकरीबन बारा मीने पहले मुझे भी नहीं पता था क्योंकि मैं किसी में नहीं थी अब हूँ वह मैं आपको वाटसाप और इस्टाग्राम पर पता दो कि यूट्यूब पर हम सारी बाते नहीं बता सकते हैं रिस्रिक्शन लग जाती है मुझे तब पता चला है कि बायो एक कोरियन ब्रैंड है और यहां पर जो इसकी कॉपी बनाई जाती है इनका जेल बेस टेक्स्टर होता है यह थोड़ सा मैं आपको लगाल कर दिखाती है यह आप दिख सकते हैं खुश्बू बेतरीन इतनी पॉकिट फ्रेंडली और साथ पॉकिट में अब रग भी सकते हैं मैं जिम जाओं मैं फिटनेस ट्रेनर भी हूं कहीं भी जाओं यह मेर मैं इवं सिस्टर के इसमें भी होती है बैग में मेरे ट्राॉलजल के मैं जेड में रखी होती है यह इतनी बहतरीनёр लाइट सी खुश्बू कोई इसकी ट्वाइट कास्ट नहीं हाथ मॉस्टराइजस जिन लोगे हर वक रहते हैं क्रेक्स मॉस्टराइजस नहीं और साथ the skin इतना जबरदस इसका टेक्स्चर है और हर फ्लेवर में है कोई भी फ्लेवर आप लगा सकते हैं जैसे ये फ्लेवर में देख सकते हैं बहुत जबरदस खुश्बू है लेकिन कलर इसका ट्रांसपेरंट है क्यूंकि इसका जो चीज ट्रांसपेरंट में ज़्यादा होती है व यह पांच का सेट होता है मैं पूरा सेट महँवाती हूँ और अमेजिंग आप चाहे तो पहले एक एक करके इसको यूज करें यह आप कहते हैं कि दिन में तीन दफ हम डिफन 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 फ्लेवर यूज कर सकते हैं जब भी आप वजू करें उसके बाद थोड़ी सी इस कॉंडिटी में लाइक इस कॉंडिटी इस इनफ बहुत ज्यादा है यह करके आप लोग इसको लगाईए जिसके पास आप बैठेंगे उसको भी लाइट लेट से धीमी खुश्बू आएगी आपको भी आएगी और आपको ना सबसे बहतरीन बात जो मुझे इसकी लगी है यह दिख सकते हैं आप हाथ की स्किन थोड़ी ठिक ठिक लगती है यानि पतली स्किन वाले जो होते हैं हाथ पे कुछ लगाए हमें वेंस प्रॉमिनेट होती है हाथों की स्किन को थोड़ा हल्दी कर देती है लाइट सी खुश्बू मॉस्ट्राइज और अगर आप केर के साथ यानि मैं कभी भी नहीं कहती कि एक क्रीम जादू कर देती है मैंने यह थमनेल आप को स्किन पर शोग और जिसको भी स्किन का इश्यू है मैं इस वीडियो में बोला था कि मेरा पास साल का एक्स्पीरियंस है कोई भी एक चीज से स्किन ठीक नहीं होती इसी तरह हाथ प कि विडाउट फर्मूला यूज कर रहे हूं वह इसके उपर आप लगा सकते हैं अदरवाइस मोस्टराइजिंग के लिए जिनके हाथ क्रैक्स हो जाते हैं जिनके वह वह रिंकल्स आ जाते हैं बहतरीन यह पांच का सेट है एक दफा ले ले और आप कहेंगे वाकी में जिस प्रोडक्स है मैंने पहले औरडिनरी के उपर भी रिव्यू दिया था और उसे मैंने उस पर कुछ हकीकते बताएं थी वह जिसको भी जो इशु है हाथ से लेके पैर से लेके मूझ से लेके वह आके इस्टाग्राम और वाटसाप पर आपता कर ले मैं वहाँ डिटेल बात घाल भी करती हूं जो आब भी देती हूं वह येकरीब जरूर यूज्स करें winter summer देख सकते कि प्योटर में से आप जहाते हरा लेकिन में मेरे से लिकार्टर के एक्स्पीरियोंस और मुख्लिस रिवीव देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए कि इंस्ट्राइग्राम वाटसाप याके मुझसे बात कर सकते हैं अपनी स्किन टाइप दिखा के नेक्स्ट एक बहुत अधर इंफरमेटी वीडियो मुलकात होगी अपना ख् प्रॉड़ निए ख्योट लाएब कि जीए और नेक्स्टाइब कि आर देखने चाहिए झाल के लिए जीएवी जग्टाइब का हुँनि लेग श्याएगों से ले एक्स्टाइब कि इंसटाएब कि अ